हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है world top fact YouTube channel पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सो आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, भारत में नए संसद भवन की नींव 10 दिसंबर को रखी जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसकी नींव रखेंगे। नया संसद भवन तिकोने आकार में होगा, जो वास्तुकला का अद्भुत नमूना होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं, कई देशों के संसद भवन अपनी खूबसूरती के लिए दुनिया भर में फ़ेमस है और दूर दूर से लोग उन्हें देखने आते हैं। सो दोस्तों, आज हम इन ऐसे ही parliaments के बारे में आपको बताएँगे। नंबर वन, ब्रिटेन का संसद भवन। ब्रिटेन के संसद भवन को पैलेस ऑफ़ वेस्टमिनिस्टर कहा जाता है। थेम्स नदी के किनारे बने इस संसद भवन को आर्किटेक्ट चार्ल्स बेरी और ऑगस्ट वेल्बी ने बनाया है। पूरे संसद भवन में तीन टावर हैं, जिन्हें एलिजाबेथ टावर, न्यू पैलेस और हाउस ऑफ़ कॉमन्स के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश का संसद भवन। बांग्लादेश का संसद भवन भी अपनी खूबसूरती के लिए दुनिया में फ़ेमस है। ढाका में बने, ढाका में इस भवन को एक कृत्रिम झील के किनारे बनाया गया है। इस भवन की खासियत यह है, इसे आठ इमारतों को आपस में जोड़कर बनाया गया है, जो बाहर से देखने पर एक इमारत की तरह लगता है, लेकिन अंदर से आठ इमारत है। अगला है फिनलैंड का संसद भवन। फिनलैंड का संसद भवन पूरे ग्रेनाइट के पत्थरों से बना है। इस तरह की डिज़ाइन करने के पीछे फिनलैंड का उद्देश्य देश को की मजबूती को दिखाना है। इस इमारत के भीतर रंगों का बेहतरीन प्रयोग किया गया है। श्रीलंका अगला है श्रीलंका के संसद भवन। श्रीलंका के संसद भवन के सारे दरवाजे चांदी जैसे चमकीले हैं और इसे एक झील के पास बनाया गया है, जिससे इसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है। इस भवन को पूरा बनने में चार साल लगे थे और इसमें श्रीलंकन बौद्ध इमारतों के अलावा काफ़ी मॉडर्न छाप भी दिखती है। रोमानिया का संसद भवन। यहाँ का संसद भवन भी बेहद खास है। इसका भीतरी हिस्सा पूरा संगमरमर से बना है। इसे वास्तुकार एनका पेट्रेशिया ने डिज़ाइन किया था। इसकी खासियत यह है, इस भवन के अंदर आठ खुफिया सुरंगें हैं, ताकि अगर कोई आपदा स्थिति आ जाए तो सांसदों को सुरक्षित वहाँ से बाहर निकाला जा सके। सो दोस्तों, आज की वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो को अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।